दूस्तो ODI World Cup 2013 में कल एक Blockbuster मुकाबला पाकिस्तान और बंगलादेश के बीची खिला गया और इस Blockbuster मुकाबले में पाकिस्तान ने बंगलादेश को हरा कर सेमी फाइनल में कौलिफाई करने की उमीदें पूरी तरह से बरकरार रखी है जबकि बंगलादेश सेमी फाइनल से ब सेमी फाइनल में कौलिफाय करने के क्या है रासे किस टीम को कितने अंका और चाहिए पूरा सेनेरियो क्या है इस वीडियो में आपको ये सारी जानकारी जो है पर तक बंस चैनल अब भाइन आ रहर हैको तो आये चलो चेनल हम बात करते हैं उन टीमों की जो सेमी फाइनल से बाहर हो चुकी है जिन में पहली जो टीम है बंगलादेश बंगलादेश को कल के मैच में पाकिस्तान ने हरा कर सेमी फाइनल की रेश से बाहर कर दिया बंगलादेश ने साथ मैचों में मात्र दो ही अंक हासिल कर पाई है और बंगलादेश पहली ऐसी टीम बनी है जो ODI World Cup 2030 से ऑफिसली बाहर हो चुकी है दूसरी जो टीम है इंग्लेंड इंग्लेंड ने छे मैचों में मात्र दो ही अंक हासिल किये है अभी तीन मैच और खिलेंग और अगर इन तीन मैचों में इस टीम को जीत मिल भी जाती है तो भी आठ अंक होंगे और आठ अंकों के साथ सेमी फाइनल में कौलिफाय करना बेहद मुश्किल है और ये टीम जो है लग बगग सेमी फाइनल की रेस से बाहर हो चुकी है वह इंगलेंड एक मैच और हारती है तो ओफिसली सेमी फाइनल से बाहर हो जाएगी नीदा लेंड्स और स्रिलंका ये दोनों टीमों ने छेचे मैच खेल करके चार-चार अंक हासिल के है दोनों टीमों का जो नेट रनेट है माइनस में काफी खराब है और ये दोनों टीमों जो है लगबग सेमी फाइनल की रेज से बाहर हो चुकी है अभी आने वाले दोनों टीमों में से कोई भी टीम एक मैच और हारती है वह टीम ओफिसली सेमी फाइनल की रेज से बाहर हो जाएगी दोनों टीमों के जो semi final में qualify करने के chances है वो मातरे 5 से 10% नजर आ रहे हैं वेसी जो 4 टीम हैं point stable में सबसे आखरी पायदान पर भी यह वह यह बात करते हैं उन दो टीमों की जो semi final में qualify कर लिया जिन में सबसे पहली जो टीम है इंडिया इंडिया ने world cup 2030 में 6 मैच खेल करके 12 अंक हासिल किये इंडिया पहली ऐसी टीम है जो ODI world cup 2030 में अब तक एक भी मैच में नहीं आ रही है दूसरी जो टीम है साउथ अफरिका साउथ अफरिका ने 6 मैच खेल करके 10 अंक हासिल किये ने डानेट इस टीम का पलस में सबसे बहतर है और यह टीम भी लगबगस semi final में qualify कर लेगी इस टीम को 3 मैचों में से 1 मैच और जीतना है और 1 मैच जीत करके 2 अंक और हासिल कर दिया दो 12 अंकों के साथ यह टीम semi final में जगह बना सकती है वैसे साउथ अफरिका के semi final में qualify करने चांसे थे 90 से 95% नजर आ रहे हैं इंडिया और साउथ अफरिका point stable में top पर बनी हुई है और अब बात करते हैं उन टीमों की जिन में से कोई 2 टीम जो है semi final में qualify कर सकती है जिन में ह और ऐसरेलिया न्यूजी लेंड और ऐसरेलिया दोनों ही टीमों ने 6-6 match खेल करके 8-8 अंक था अब ही दोनोह टीमों को आने वाले 3-3 matchon में से 2-2 match जीतकर्ए 4-4 अंक और हासिल करना है अगर दोनोह ही टीमें 2-2 match जीतकर्ए 4-4 अंक और हासिल करती तो 12 अंकों के साथ यह 60-70% नजर आ रहे हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान ने सेमी फाइनल में कौलिफाय करने के उमीदे पूरी तरह से बरकरार रखी हैं जहां पाकिस्तान ने कल के मैच में बंगला देश को हरा कर सेमी फाइनल में जाने के रास्ते थोड़े आसान निकल लिया है तो इस टीम क के पास 10 अंक होंगे और 10 अंकों के साथ-साथ इस टीम को बागी अधर टीमों पे डिपेंड रहना होगा सेमी फाइनल में कौलिफाय करने के लिए अगर ऑस्टेलिया नियूजिलेंड में तो कोई भी टीम दो मैच और आरती है तो पाकिस्तान के सेमी फाइनल में कौलिफा कर सकती है वैसे इन दो टीमों के सेमी फाइनल में कौलिफाइए करने की चांसे से 30-40 परसेंट नजर आ रहे हैं तो दोस्तो यह आप पूरा सेनेरियो ओडिया वर्लकप 2000 तो आपको क्या लगते है पाकिस्तान अफगानिस्तान और न्यूजिलेंड में से कौन से यह टीमे रहेंगे जो सेमी फाइनल में कौलिफाइए कर पाएंगी कमेंट करके जरूर बताएए दोस्तों इस उनों बसने हैं अगर आप वीडियो पसंद देए व चैनित्क वार्पाइए लाइस वाचे विडियों